masala makhana बनाने के लिए एक कढ़ाई में डेढ़ टेबल स्पून घी लेंगे। आप चाहे तो Butter का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी को मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट होने के बाद हम इसमें राई डालेंगे। राई को अच्छे से तड़कने देंगे। राई तड़कने के बाद अब हम इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे। एक टेबल स्पून peanuts डालेंगे। डेढ़ टेबल स्पून roated chana डालेंगे। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। peanuts और चना को फ्राई करने के बाद इसमें हल्दी पाउडर, नमक और काली मिर्च पाउडर डालेंगे। इसके बाद हम एक कप makhana भी इसमें डाल देंगे। इसको तब तक फ्राई करेंगे जब तक मसाले मखाने के ऊपर अच्छे से कोट नहीं हो जाते। देखिए, मसाले मखानों के ऊपर अच्छे से कोट हो गए हैं। अब हम इसको चेक कर लेंगे। इस तरह से हाथों से फोड़ के देखेंगे। हमारे मखाने बहुत ही क्रंची हो गए हैं। अब हम इसको एक सर्विंग बाउल में सर्व कर लेंगे। हमारे masala makhana बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।